खबर शुरू करने से पहले आपके काम की जानकारी आपको बता दें रदुभाशी माध्य प्रदेश विधानसभा चुनाफ से पहले लेकर आया है एक चुनावी महा सर्वे जिसमें आप नीचे डिस्क्रिप्शन में दी हुई लिंक को क्लिक कर चुनाफ से पहले ही अपनी पसंदिदा पार्टी का चायन कर सकते हैं चलिए अब रूप करते हैं खबर की ओर मुख्य मंत्र शिवरा सिंग चौहान पिशल नौ महीने में चौथी बार खरगौन शहर पहुँचें नवग्रह मेला मैदान पर आज जिस सभा में उन्होंने करीब 36 करोड रुपए के विकासकारियों के लोकारपण एवं शिला न्यास किया इसमें मुख्य रूप से नवग्रह लोक, देविया हिल्या लोक और मेडिकल कॉलेज की सौगास शामिल है कारक्रम के दोरान सीम ने कहा कि मुझे पदका लालच नहीं है मैं केवल जनता की सेवा करना चाहता हूँ आपकी जनता की सुवदा बढ़ाने के लिए मुख्य मंत्री हूँ मेरा जनम हुआ है मद्वदेश की भूमी के पूजन और अपनी जनता की सेवा के लिए मेरे बहन और भाईयों आपकी सेवा के लिए मैं आपके लिए मुख्य मंत्री नहीं हूँ मैं तो आपके परिवार का हिस्सा हूँ आप बताना मेरे बेहनों और भाईों दिल से बताना मैं भाव से नहीं दे रहा हूँ मैं तो बात करना हूँ मैं दिल से बोल रहा हूँ बताओ मैं मुख्मंत्री जैसा लगता हूँ क्या अरे लगता हूँ क्या मुख्मंत्री लगता हूँ की भाईया मेरी लागली बेहनों तुम तो बोलो बताओ मुख्मंत्री हूँ की भाईया मैं तो तुमारा भाईया हूँ तुमारी जिंदकी बदलने के लिए पैदा हुआ हूँ अभी बैठना बात करूँगा क्या मैं दूर से देखता हूँ तो मुझे लगता है कि अपनी बेहनों के पास जा के प्रवाम करया हूँ देना भी कोई खड़े मत होना बात में होना तो मैं तुम्हारा भाई हूँ मैं बच्चों का मामा हूँ और जन्ता कस्ट में आए तो मैं चैन से नहीं बैठ सकता हूँ अजल्याज मैं कह रहा हूँ अभी बाढ़ाई कि लोगों को नुकसान वा लिकित पानी जरूरी था पानी नहीं आता तो हाहकार मच जाता पानी आया अच्छा हूँआ अच्छा हूआ के नहीं वा पता और अगर कहीं नुक्सान हुआ है तो चिंता मत करना मामा किस दिन के लिए भरभाई मैं करूँगा सर्वे करवाऊंगा और पूरे भरभाई मैं करूँगा इसी के साथ सीयम शिवराज सिंग ने कहा कि लाडली वहनों की जिंदिकी बदल गई है अब सब सम्मान से बात करते हैं सीयम ने कहा कि जैसे जैसे पैसे होंगे धाई सो धाई सो रुपए बढ़ाता जाओंगा और सबको तीन हजार रुपए दिये जाएंगे खरगौन से म्रदुभाशी के लिए पुर्षोत्तम सोनी की रिपोर्ट वीडियो को लाइक करें शेयर करें म्रदुभाशी से जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन दबाना ना भूलें